क्या कोई शो इतनी नीच हरकत कर सकता है? सच में यकीन करना भी मुश्किल है। इस चेहरे को भले आप ना पहचान पाए हों, लेकिन नाम बताते ही आपको सब कुछ याद आ जाएगा। ये super duper hit film Aashiqui की हीरोइन अनु अग्रवाल हैं, जिनके साथ इंडियन आइडल शो में बेहूदगी की सारी हदें पार कर दी गईं। अनु इस शो पर पहुंची थी, लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके साथ ऐसा हो जाएगा। अनु ने खुद इस बारे में बहुत बड़ा खुलासा किया है। दरअसल हाल ही में इंडियन आइडल शो में आशिकी फिल्म पर एक एपिसोड बनाया गया। इस शो में आशिकी के हीरो राहुल रॉय, दीपक तिजोरी के साथ हीरोइन अनु अग्रवाल को भी बुलाया गया। आशिकी फिल्म के हिट गाने देने वाले सिंगर कुमार शानू भी इस शो का हिस्सा थे। अनु के मुताबिक वो शो में राहुल रॉय और दीपक तिजोरी के पास बैठी हुई थी, लेकिन शो के मेकर्स ने उन्हें फ्रेम से हटा दिया। मतलब जब एपिसोड आया तो उसमें अनु के सीन्स को एडिट करके काट दिया गया। शो में अनु को बहुत कम दिखाया गया, जबकि उनका बहुत बड़ा हिस्सा शूट किया गया था। एक इंटरव्यू में अनु ने आरोप लगाते हुए कहा, मैं राहुल रॉय के ठीक बगल में बैठी थी और उन्होंने मुझे फ्रेम से बाहर कर दिया। शुक्र है कि मैं एक सन्यासी हूँ, मेरे अंदर बिल्कुल भी अहंकार नहीं है। इससे मुझे दुख होता है। मैं युवा प्रतिभाशाली गायकों से मिली और मैंने बहुत कुछ बोला, लेकिन टेलीकास्ट में एक शब्द भी नहीं दिखाया गया। मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है, मैंने इसे जाने दिया। अनु इस बात से दुखी हैं कि जो बातें उन्होंने कंटेस्टेंट के लिए कही थी उन्हें काट दिया गया। अनु ने यह खुलासा भी किया है कि जब वो इंडियन आइडल के मंच पर पहुंची थी तो कुमार शानू खड़े हो गए और दर्शकों ने उनके लिए खूब तालियां बजाईं। अनु के बारे में सब जानते हैं, आशिकी से कैसे वो रातों रात स्टार बन गई थी। उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन करियर की ऊंचाइयों पर उनका एक्सीडेंट हो गया और इस हादसे में अनु का पूरा चेहरा बिगड़ गया और उनकी कई हड्डियां टूट गईं। उनकी जान बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन किस्मत से वो बच गईं। लेकिन इस हादसे ने अनु की पूरी जिंदगी बदल कर रख दी। Bollywood ने भी बुरे वक्त में उनका साथ नहीं दिया, उन्हें फिल्मों में कोई काम नहीं दिया गया, जिसके बाद अनु आध्यात्म की तरफ मुड़ गईं और तब से वो इसी में लीन हो गई हैं। फिलहाल अनु के इस खुलासे पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।